अस्सलाम वालेकुम। आज के इस वीडियो में मैं आपसे शेयर करने जा रही हूँ जो बचपन में हम खाते थे मिठाई, उसे घर में कैसे बनाया जाए, वो भी बहुत ही आसान तरीके से। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। ये बहुत ही टेस्टी होती है, आपकी यादें ताज़ा हो जाएंगी। पर स्टार्ट करने से पहले Subscribe कर लीजिए, बेल आइकन भी ज़रूर प्रेस करिए। मैं ऐसे ही ज़्यादा ज़्यादा अच्छी अच्छी रेसिपीज़ छोटी छोटी वीडियोस में लेकर आती रहती हूँ जो आपका कम वक्त ले और ज़्यादा इन्फॉर्मेशन दे। सबसे पहले हमें ले लेना है डेसिकेटेड कोकोनट। अगर ये आपके पास ना हो तो आप सूखे खोपरे को भी कद्दूकस कर लीजिए, बस उसका ब्लैक पार्ट यानी छिलका उसके निकाल लेना है। यहाँ पर हमें दूध ले लेना है। तो ये आप देख सकते हो मेरी पतीली, मैंने इसमें काफ़ी टाइम्स मतलब दो से तीन बार दूध गर्म कर चुकी हूँ और आजू बाजू मलाई भी अच्छी खासी जम गई है। ऐसे ही दूध हमें लेना है। शक्कर ऐड करके इसे गर्म होने रख दीजिए। अब हमें एक पैन ले लेना है और उसमें ड्राई रोस्ट कर लेना है। सारे खोपरे को ऐसे ड्राई रोस्ट करने से क्या होगा, हमारे जितना भी कैंडी हम बनाएंगे वो ज़्यादा लंबे समय तक चलेगी। और आपको बता दूं, मैंने इसी टाइम पे दूध भी गर्म होने रख दी हूँ। दूध को भी अच्छी खासी उबाल आने देना है। दूध जब ठीक हो जाए तब हमें इसमें ऐड कर देना है, यानी शक्कर वाला दूध है ये, मलाई के साथ, और घी ऐड कर देना है। मैंने घी को मेल्ट नहीं की, गरम से ऐसे ही मेल्ट हो जाएगा। थोड़ा फैट इसमें डालना ज़रूरी होता है क्योंकि बाइंडिंग अच्छी आएगी उसी से। अब हमें इसे चलाते हुए गैस की फ्लेम पूरा प्रोसेस में हमें लो ही रखना है, इस बात का हमें ध्यान देना है। शक्कर कम लगे तो आप थोड़ा सा शक्कर और ऐड कर सकते हो, ऐसा ज़रूरी नहीं है सिर्फ दूध में ही शक्कर डाल के ऐड करें। अगर आपको समझ में ना आए कि आप इसे कितना देर तक फ्राई करें तो आप थोड़ा सा पोर्शन ले लीजिए, हल्का सा ठंडा होने के बाद आप उसे गोल बनाना शुरू करिए। अगर अच्छे से लड्डू बन जाए तो हो चुका। दस से पंद्रह मिनट कंटिन्यू चलाते हुए पकाई हूँ और इसका टेक्सचर भी अलग हो चुका है और बहुत ही जूसी टेक्सचर है। अब हम इसे दो जगह निकाल लेंगे, यानी अलग-अलग कर लेंगे। फिर हम इसमें कलर ऐड कर देंगे तो क्या है ना, थोड़ा अलग लुक भी हो जाएगा और बहुत ही ज़्यादा यूनिक दिखेगा भी। तो यहाँ पर मैंने ऑरेंज कलर ऐड कर दी हूँ, आप कोई भी फूड कलर इस्तेमाल कर सकते हो। ये देखिए मेरे हाथों से मैंने इसे मिक्स की हूँ तो फिर हाथ में भी थोड़ा बहुत कलर चढ़ गया है। अब हम इसे प्रेस करते हुए गोल बनाना है, ऐसे ही नहीं बनता है, जैसे कि आप लोग जानते ही होंगे कि ये जैसे ही मुंह में डालो घुल जाता है, ऐसा लड्डू होता है। ये देखिए परफेक्ट बन गया। बस हमें थोड़ा प्रेस करना है और हाथों में घी मॉइस्चर अपने आप ही आने लगेगा, कुछ भी लगाने की ज़रूरत नहीं है। थोड़ा सा सूखे नारियल में वापस से कोट करने के बाद हम इसे सर्व कर देंगे। ये देखिए बहुत ही परफेक्ट और टेस्टी सा हमारी कैंडी बनकर तैयार हो चुकी है। होप कि आपको ये पसंद आए। अगर आपको पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कर दीजिए और Subscribe करे बिना ना जाइए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।